नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. अगर आपको लगता है आपके घर में किसी भी तरह का वास्तु दोष है तो नवरात्रि में इस दोष से छुटकारा आप पा सकते हैं। बहुत ही सरल और आसान उपाय आज हम आपको बताएंगे, जिससे आप वास्तु दोष से भी छुटकारा पाएंगे और जीवन में जो परेशानी चली आ रही थी वो भी समाप्त हो जाएगी। तो चलिए जानते हैं विस्तार से। देखिए, सबसे पहली बात तो नवरात्र में जब देवी की पूजा होती है तो तंत्र साधना और वास्तु निवारण के प्रयोग भी होते हैं, क्योंकि नवरात्र में किए गए उपाय बहुत जल्दी असर करते हैं, कारगर होते हैं और सकारात्मक परिणाम भी देते हैं। लेकिन ध्यान योग की बात ये भी है कि उपाय आप खुद की भलाई के लिए या किसी और की भलाई के लिए करें, पर किसी के गलत मंशा से किया गया उपाय कहीं आप पर न भारी पड़ जाए, इसका ध्यान रखना चाहिए। लेकिन आज जो हम आपके साथ बातें शेयर करेंगे वो बहुत सिंपल है, आप आसानी से इसको कर सकते हैं। नवरात्र में वास्तु उपाय कर आप अपने घर में माँ दुर्गा की अस्थायी कृपा प्राप्त कर सकते हैं और उनकी कृपा से वास्तु दोष तो दूर होता ही है, जीवन में सुखद चमत्कार भी दिखते हैं, क्योंकि नकारात्मक ऊर्जाएं समाप्त होती है और माँ दुर्गा से ज़्यादा और कोई भी नहीं जो आपके जीवन से निगेटिव एनर्जी को दूर कर सके। वैसे इसको आप बहुत सिंपल तरीके से प्रयोग करना है नवरात्र के दिन में। देखिए करेंगे क्या, सबसे पहली बात, घर के मुख्य दरवाजे के चौखट को आप, यानी चौखट के बाहर वाला एरिया, जल में थोड़ा सा हल्दी डालकर आप छींटा डाल सकते हैं या आप चाहें तो धो दें। घर में, पूरे घर में आम का पत्ता आपके पास अगर है तो इस हल्दी मिले हुए पानी में आम का पत्ता डुबो डुबो कर पूरे घर में हल्का सा छींटा डालें। घर की शुद्धता बनी रहनी चाहिए। इसके बाद वास्तु दोष अगर जीवन में ज़्यादा परेशान कर रहा है, वैसे तो आप आम का और अशोक का दोनों का ही पत्ता का बंधनवार बना सकते हैं, लेकिन आम का पत्ता का बंधनवार लगाने से आपका स्वास्थ्य अच्छा होता है और अशोक के पत्ते का बंधनवार लगाने से शोक हर लेने वाला ये पत्ता है, ये वृक्ष होता है, तो आपके जीवन से जो भी दुख तकलीफ संकट है वो समाप्त हो जाते हैं। ये तो है बहुत सिंपल प्रयोग। और अपने घर के मुख्य दरवाजे के बाहर विशेष सफाई रखिएगा। हल्दी वाला पानी का छींटा आपको ज़रूर डालना है और इसके साथ ही आपको विशेष तरीके से सजाना भी चाहिए। सबसे पहली बात तो जब आप सफाई कर लें तो घर के मुख्य दरवाजे पर आप माँ लक्ष्मी के पैरों का निशान जरूर बनाइए, जैसे आपके घर में माँ लक्ष्मी प्रवेश कर रही हैं, बाहर जाते हुए मत बनाइएगा, अंदर आती हुई बनाइए और उसको आप फूलों से भी सजा सकते हैं। बनाएंगे कैसे? वैसे आप चाहें तो चावल को पीसकर उसका घोल से भी तैयार करके बना सकते हैं, या आप चाहें तो अबीर के सहारे भी बना सकते हैं। कम से कम पाँच छः पद चिन्ह जरूर बनाइए अगर ज़्यादा वक्त ना हो तो। और अपने घर के मुख्य दरवाजे के अंदर दाहिने तरफ जल में एक पात्र में जल ले लें, उसमें थोड़ा सा गुलाब की पंखुड़ी डालकर रख दें। ये आपके जीवन में सकारात्मक ऊर्जा को तो घोलेगा ही, साथ ही ये माँ के स्वागत के लिए है। आपने जो इतने दिनों से पूजा पाठ किया है, जो आगे भी आप करेंगे, उसका शुभ फल आपको मिलेगा। आप इस पानी को हर दिन चेंज कीजिएगा, पुराना वाला पौधे में डाल दें और फ्रेश पानी भर के रख लें। शुभ मंगल प्रतीक चिन्ह बनाने का भी विधान है, तो घर के मुख्य दरवाजे पर हल्दी या फिर कुमकुम के सहारे स्वस्तिक का चिन्ह जरूर बनाइए। स्वस्तिक हमेशा ही सीधा बनाइएगा, उल्टा घर में स्वस्तिक मत बनाइए, ना ही कहीं पर रहने दीजिए। अगर कहीं गलती से है उसको तुरंत ठीक करवाइए, वरना घर में परेशानी भर जाएगी। और हमेशा ही सीधा स्वस्तिक बनाना है, इस बात का ध्यान रखिए। स्वस्तिक के दोनों तरफ दो खड़ी रेखाएं जरूर डालिएगा, तभी आपके घर लक्ष्मी स्थिर रहेगी, क्योंकि खुला स्वस्तिक का मतलब होता है लक्ष्मी का चंचल होने में, चंचला तो होती हैं, लक्ष्मी चली जाएंगी। तो नवरात्र के दिनों में एक और प्रयोग किया जाता है लक्ष्मी को स्थिर रखने के लिए। क्या करेंगे? देखिए, माँ लक्ष्मी की जब भी आप पूजा करें, वैसे अगर कोरोना का वक्त है, आप घर से बाहर निकल सकते हैं, मंदिर वगैरह जा सकते हैं तो ठीक है, नहीं तो घर में कर लीजिएगा। आर्थिक, सामाजिक, पारिवारिक जीवन की समस्याओं से मुक्ति पाने के लिए ये बहुत सिंपल प्रयोग है। वैसे आप अपने घर को सजाकर तो रखेंगे ही, साथ ही आपको स्वस्तिक बनाना है। आप चाहें तो अपने ऑफिस वगैरह में भी बना सकते हैं। आप घर के मुख्य दरवाजे पर बाहर की तरफ से बनाइएगा, वैसे तमाम चौखट में भी आप बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और हम बात कर रहे थे माँ लक्ष्मी को क्या अर्पित करें। देखिए, माँ लक्ष्मी को आप अपने घर में भी अर्पित कर सकते हैं। सबसे पहले तो आप थोड़ा सा चावल अच्छे से उसको चुनकर साइड कर लें, टूटा फूटा हुआ ना हो। दो बार तीन बार अच्छे से जांच कर लीजिएगा, टूटा हुआ चावल नहीं होना चाहिए। अक्षत का मतलब होता है बिना टूटा हुआ चावल। थोड़ा सा चावल किसी भी पात्र में, मिट्टी का पात्र है, चांदी का पात्र है, जो भी है, आप उसी में भर कर उस पर दो चार पंखुड़ी केसर के रख कर माँ लक्ष्मी को अर्पित कर दें। अब मान लेते हैं आपके पास केसर नहीं है, तब ऐसे में आप चावल के ऊपर थोड़ी सी हल्दी का पाउडर रखकर माँ लक्ष्मी को अर्पित करें। इससे माँ लक्ष्मी आपके जीवन में खुशियों को बरसाती है, धन आता है। और वो चावल अगर आपने मंदिर में अर्पित तो कुछ देर वहाँ पे रहने दें, इसके बाद उठाकर अपने घर ले आएं और किसी भी पीले या गुलाबी लाल कपड़े में बांधकर उसको सुरक्षित अपने घर में रख लें। ऐसा करने से धन आता रहता है। आप चाहें तो इस चावल और जो केसर है इसमें एक सिक्का डालकर भी रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और नवरात्र के दिनों में एक और छोटा सा प्रयोग किया जाता है। आपको हमने पहले भी बताया था, चावल में दूर्वा घास कुछ सिक्के डालकर अपने घर में मिट्टी के पात्र में ढककर लाल कपड़े से बांध कर रख लें। आप चाहें तो इस दिन चेंज कर सकते हैं या फिर आप अगले नवरात्र में चेंज कीजिएगा। और दूसरी बात, हनुमान चालीसा पढ़ते हुए इस दिन एक छोटा सा प्रयोग किया जाता है। नवरात्र में हनुमान जी की भी विशेष पूजा होती है, क्योंकि देखिए रामनवमी आ रही है और रामनवमी के दिन या फिर उसके पहले भी ये प्रयोग कर सकते हैं। अच्छा रहेगा कि रामनवमी के दिन ही कीजिएगा। एक तांबे का गोल ऐसा आप कोई छल्ला ले लें, सिक्का ले लें जिसमें छेद किया हुआ हो, लेके आ जाए, मार्केट में मिलता है। लाल धागा के सहारे हनुमान चालीसा पढ़ते हुए अपने घर के मुख्य दरवाजे के चौखट में बांध दें। वास्तु दोष तो दूर होगा ही, जीवन में सकारात्मक ऊर्जा आएगी, तमाम तरह की परेशानियां, विघ्न बाधाएं दूर हो जाएगी। और इस को आप यूं ही रहने दें। अगले नवरात्र में आप फ्रेश धागा बांध दीजिएगा और फिर से इस सिक्का को निकाल कर पुराना धागा हटा दें, मिट्टी में दबा दें और नए धागे के सहारे इस सिक्के को बांध दीजिएगा, या फिर आप रिंग है तांबे का तो उसी को बांध दीजिएगा। लेकिन हनुमान चालीसा पढ़कर ही ये प्रयोग करना है, इस बात का ध्यान रखें। तो हम आपसे विदा लेते हैं, फिर मिलेंगे, बहुत सारी बातें करेंगे। हर हर।